आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि चुकंदर आपको कब से खाना स्टार्ट करना चाहिए, चुकंदर खाने के क्या फ़ायदे हैं, एक दिन में कितना चुकंदर आपको खाना चाहिए और क्या सही तरीका होता है चुकंदर को खाने का। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला फ़ायदा इसका ये होता है कि चुकंदर में जो है अच्छी अमाउंट में आयरन होता है। आयरन अच्छा होने की वजह से अगर आप इसको डाइट में इंक्लूड करते हैं तो आपकी बॉडी में जो है हीमोग्लोबिन यानी खून की कमी जो है जिसे बोल सकते हैं वो आपकी बॉडी में नहीं होगी। आपकी बॉडी में सही हीमोग्लोबिन होना, आयरन ठीक से होना ज़रूरी है, वरना क्या होगा, एक तो आपके नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस जो है कम हो जाते हैं, आप भी काफ़ी कमज़ोर फील करते हैं जब हीमोग्लोबिन कम होता है तो। साथ ही साथ बच्चे का वज़न कम रह सकता है और बच्चे तक उतने अच्छे से ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगा जितने अच्छे से पहुंचना चाहिए। नंबर टू, चुकंदर में अच्छे अमाउंट में फाइबर भी होता है, तो इसको अपनी डाइट में इंक्लूड करने से आपका डाइजेशन सही रहता है, आपको कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी नहीं होती है। नेक्स्ट, चुकंदर खाना जो है प्रेगनेंसी टाइम में आपके बच्चे के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि देखिए बच्चे में जो बर्थ डिफेक्ट्स होने के चांसेस होते हैं यानी जन्म दोष, उसके चांसेस भी कम हो जाते हैं अगर आप चुकंदर खाते हैं, क्योंकि इसमें अच्छे अमाउंट में फॉलिक एसिड होता है और प्रेगनेंसी टाइम में फॉलिक एसिड आपको बहुत ज़रूरी होता है। जन्म दोष के साथ साथ बच्चे की रीढ़ की हड्डी में एक प्रॉब्लम होती है जिसे हम स्पाइना बाइफिडा कहते हैं, वो होने के चांसेस भी कम रहते हैं अगर आप चुकंदर खाते हैं तो। और बच्चे का दिमागी विकास भी अच्छा होता है। चुकंदर में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, तो प्रेगनेंसी टाइम में कई बार प्रेग्नेंट लेडीज़ को जोड़ों में दर्द रहता है, उनको हाथों पैरों में सूजन वगैरह भी रहती है, तो अगर आप चुकंदर खाते हैं तो आपको इन सारी प्रॉब्लम्स में भी काफ़ी आराम मिलता है। कई बार प्रेग्नेंट लेडीज़ को जो है प्रेगनेंसी टाइम में जो है उनका ब्लड शुगर लेवल जो है बढ़ने की प्रॉब्लम होती है, जिसको हम जेस्टेशनल डायबिटीज़ भी बोलते हैं। तो अगर आप अपने डाइट में चुकंदर यानी बीटरूट को इंक्लूड करते हैं ना, तो ये आपके शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है, क्योंकि चुकंदर का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो लो होता है। इन सब फायदों के साथ साथ प्रेगनेंसी टाइम में अगर आप चुकंदर खाते हैं तो इससे आपकी इम्यूनिटी भी अच्छी होती है। इम्यूनिटी अच्छी होने से आप बार बार बीमार नहीं पड़ते हैं और आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहती है। तो देखा आपने कितने सारे फायदे हैं चुकंदर खाने के प्रेगनेंसी टाइम में। तो आज से ही चुकंदर खाना स्टार्ट कर दीजिए अगर आपने अभी तक स्टार्ट नहीं किया है तो। तो देखिए, आप एक दिन में जो है एक या दो चुकंदर खा सकते हैं, डिपेंड करता है चुकंदर के साइज़ पे। अगर चुकंदर इतना बड़ा है तो आप हाफ खाइए एक दिन में, अगर चुकंदर जो है बहुत छोटा है तो आप दिन में एक या दो खा सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको नहीं खाना है। प्रेगनेंसी के पहले महीने से लेकर नौवें महीने तक आप आराम से चुकंदर खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ये टोटली सेफ है प्रेगनेंसी टाइम में। क्या सही तरीका है इसको खाने का? तो देखिए, आप चुकंदर को सैलेड के रूप में खा सकते हैं, आप चुकंदर का रायता बना के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि चुकंदर का रायता कैसे बनाया जाता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं जल्दी उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, टमाटर में थोड़ा चुकंदर डाल के टमाटो सूप बनाकर भी पी सकते हैं। यहाँ पर एक चीज़ और बोलना चाहूँगी कि कई बार लोगों को जो कच्चा चुकंदर है वो सूट नहीं करता है, उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होने लग जाती है, नहीं खाया जाता है कच्चा उनसे, तो आप चुकंदर को बॉयल करके भी खा सकते हैं अगर कच्चा नहीं खा पा रहे हैं तो। अगर चुकंदर खाने से आपको नोजिया हो रहा है, वॉमिटिंग हो रहा है, लूज मोशन हो रहा है या कोई भी और प्रॉब्लम हो रही है तो आप चुकंदर खाना जो है अवॉइड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने प्रेगनेंसी टाइम में अभी तक चुकंदर खाना शुरू नहीं करा है तो आज से ही शुरू कर दीजिए। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.